नमस्कार ये है हिमाचल अभियवी डॉट कॉम और आप सुन रहे हैं ओनलाइं ज्री ट्यू बिलेटिन शुरुआत करेंगे आज की हर लाइंग से जराम कैबनिट की बैठे किजारी राजीर सैजल राकेश पठाणिया नहीं पहुंचे कई एहम फैसलों पर लग सकती है मुखर उन्हा में देराग तक कमरे से आती रही टीवी के आवाज माबाप ने दर्वाजा खुला तो फंदे से लिलटका मिला पीटा हिमाचल में आज से बिग्रा मौसम उची चोटियों पर बरबारी शुरू अटल टनल सैलानियों के लिए बत ममता के निकलने के बाद अविशे के घर पहुंची सी बी आई पत्नी सिकरी की पूझताच चिनम्यानंद का SS College एक बार फिर सूर्ख्यों में हाईवे किनारे अध्जली अवस्ता में मुरी छात्रा करनाटिक में जिलेटिन स्टिक धमाके से इच्छाए लोगों की मौत सी एम ने दिये जांच के आदेश आपके स्वास्थे का प्रहरी श्री बालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल सीम जहराम ठाकुट की अध्यक्ष्टा में हिमाचल कैबनिट की बैठक जारी है बैठक में कई महत्तपून नीने लेने की उम्मीद की जा रही है आपको बता दे कि बैठक में दो मंत्री आज अनुपस्थित है बैठक में स्वास्थे मंत्री राजीव सैजल अनुपस्थित है बताया जा रहा है कि स्वास्ते मंत्री दिल्ली गए हुए हैं इसके अलावा वन एवं खेल मंत्री राकेश पठानिया भी बैठक में नदारत हैं बतादे कि इस कैबिनेट बैठक में बजट सत्र में पेश होने वाले बिलों पर अंतिम मुहर लगाई जा सकती है बैठक में राज्यपाल के अभिभाशन को लेकर भी चर्चा की जाएगी वही आगामी नगर निगम चुनाओ पार्टी चिन पर करवाने के मुद्धे पर चर्चा की जा सकती है नगर निगम चुनाओं में पार्टी चिन पर करवाने के लिए मंत्री मंडल से मंजूरी मिलने के बाद एक्ट को मंजूरी के लिए विधान सभा के मज़ट सत्र में पेश किया जाएगा कैबनेट बैठिक में हिमाचल में कुरोना वाइरस की स्थिती को लेकर स्वास्ते विभाग की और से प्रस्तुती दी जाएगी उना जिला में नौजवानों दोरा आत्मोहत्या करने का सलसला थमने का नाम नहीं रहा है बीतरोज जहां उकमंडल अंभ में 19 वर्षिय यूटी और 21 वर्षिय यूख ने आत्मोहत्या कर ली थी वही आज ताजा मामला उकमंडल बंगाना के जसाना में सामने आया है यहाँ पर 26 वर्षिय यूख ने फंदा लगा कर आत्मोहत्या कर ली युवक के पहचान हसन ठाकुर उर्फ लखी पुत्र सूरम निवासी जसाना के रूप में की गई है हसन ठाकुर उर्फ लखी अपने कमरे में था और टीवी आउन कर लिया देर रात तक टीवी की आवाज आने पर घरवालों ने दर्वाजा खटकटाया काफी देर तक कोई जवाब नहीं मिलने पर जूर से दर्वाजा खुला गया तो लखी फंदे से जूल रहा था सुचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कबजे में ले लिया बदाया जा रहा है कि युवक बेरोजगार था और मई महीने में उसकी शादी तय थी इमाचल प्रदीश में मौसम ने फिर करवट बदल ली है और कई जगा बारिश बर्वारी का दौर शुरू हो गया है रुतांग दर्दे सहीतु उंची चोटियों में बीती राज से हलकी बर्वारी शुरू हो गई है मौसम विभाग ने 24-26 फरवरी तक बर्वारी और बारिश की जतावनी जारी की है विभाग के पुर्वानुमान को देखते हुए कुल्ड प्रिशाशन ने अटल टनल सलानियों के लिए बद करती है साथ ही पर्यटकों के लिए एडवाजरी भी जारी की गई है पर्यटकों को उन्जाई और हिम्स खलन संभावित शेतर में नजाने की सलाह दी गई है सुमवार को पर्यटकों को सोलंग नाला तक ही जाने की अनुमती दी गई थी जबकि आज भी अटल टनल सलानियों के लिए बन रहेगी मौसुविभाग में तीन दीन 24 से 26 फरवरी तक पूरे प्रदेश में बारिश के आसार चताए हैं इस दोरान इन्ना, विलासपुर, हविरपुर और कांगडा में अंधर, ओलव रिष्टी और बारिश चक्की अन्यक शेत्रों में भारी बारिश और बर्बारी का यलो अलर्ट जारी किया गया है शेस समचार ब्रेक के बाद श्रीबालाजी मल्टी स्पेशालिटी होस्पिटल कांगडा जहां आपको एक ही चत के नीचे मिले बहतरीन चिकित सासो विधाएं कार्डियोलोजी, लेपरोसकॉपिक, ज़नल सरज़री, प्यूरो सरजरी, ओर्थोपेडिक, स्पीडियाट्रिक, रेडियो डाइगनोसिस, यूरोजी, गेस्ट्रोंट्रोजी, ऑफ्थेलमोलोजी, पैथोलोजी, मेडिसिन, अनस्थेसिया और डेंटल जैसी अत्याधुनि और वेंटिलेटर सुविथा। पश्चिम बंगाल में विधानसवा चुनाओं की सरगर्मियों के भीच CBI भी आक्शन में हैं। कोल स्मगलिंग में जांच का दायरा बढ़ाते हुए पश्चिम बंगाल की मुख्य मंत्री ममताव एनर्जी के परिबार तक पहुंच चुका है। ममताव एनर्जी के भतीजे अभिशेक वेनर्जी की पत्नी रूजीरा नरूला से CBI आज पुश्चाच करेगी। पुश्चाच के लिए CBI की टीम अभिशेक वेनर्जी के घर पहुंची है। इससे पहले मुख्य मंत्री ममताव एनर्जी अभिशेक वेनर्जी के घर पहुंची और बाच्चीत करने के बाद थोड़ी दिर बाद निकल गई। जैसे ही मंता बनुर्जी अभिशेक के घर से निकली, वैसे ही सिवियाई की टीम पहुंच गई, अभिशेक बनुर्जी की पत्नी रुजीरा नरूला से सिवियाई पूच्ताच करेगी. सूत्रों ने बताया कि पुच्टाच के लिए रुजीरा नरूला से वी आई के सामने पेश होंगी उनसे गवाख के तौर पर पुच्टाच की जाने हैं उनसे जांच एजनसी के साथ इस छानवीर में सहयोग करने को कहा गया है यूपी के शाह जहांपुर के एसस कॉलेज की बिये द्मीतिय की छात्रा सोंबार शांप अधिचली स्थीती में नगरिया मोर पर मिली ग्रामिलों की सुचना पर पुलिस ने उसे मेडिकल कॉलेज में भर्ती करवाया खालत गंभीर होने पर टौक्ट्रों ने उसे इलाज के लिए हायर सेंटर रैफर कर दिया घटना के बारे में छात्रा ने कुछ फ़स्ट नहीं बताया पुर्व केंद्रिय ग्राजिमंत्री स्वामी चिन्मयानंग का एसेस कॉलेज एक बार फिर चर्चा में है वर्ष 2019 में एसेस लौ कॉलेज की छात्रा ने स्वामी पर यौन शोशन का आरोप लगाया था उस मामले में खुद चात्रा और उसके साथियों पर भी ब्लाक मेलिंग का आरोप लगा था करनाटक के चिक बल्लापूर में एक बड़ी धुर्गटना में च्छै लोगों की मौत हो गई है जिलेटिन स्टिक में धमाका होने की वज़य से च्छै लोगों की मौत हो गई है और एक व्यक्ति घाल हुआ है पुलिस की ओर से मिली जानकारी के मताबिक पुछ लोगों ने यहां गैर कानवी तरीके से जिलेटिन के स्टिक रखें होए थे लोगों को जब पुलिस की रेट के बारे में पता चला तो उन्होंने उन्हें नश्ट करने की कोशिश की इसी दौरान जिलेटिन में धमाका हो गया और इसमें 6 लोगों की जान चली गए इस हादसे में एक व्यक्तिव ही घायल हुआ है ऐसा बताया जा रहा है कि ये सब ही खदान के लिए जिलेटिन स्टिक का इस्तिमाल कर दे थे इस घटना पर पियम नरेंद्र मोडी और सियम बियस यदुरप्पा ने ट्वीट किया कि जिला प्रभारी मंत्री और वरिष्ट अधिकारियों ने पूरी जाज करने और दोश्यों पर कड़ी कारवाई करने के नरदेश दिये हैं क्रिशी कानून के विरोध में निकली ट्रैक्टर रैली के दोरान 26 जनवरी के दिन लाल किला पर हुए हिंसा मामले में दिल्ली फूलिस ने जमू से दुआरोपियों मोहिंदर सिंग और मंदीप सिंग को घरफतार किया है जमू और कश्मीर यूनाइटिट किसान फ्रेंट के अध्यक्ष मोहिंदर सिंग 26 जनवरी को हिंसा के मामले में जमू से हिरासित में लिये गए पहले स्रक्ष हैं वे जमू शहर के चाठा के निवाशती है अधिकारियों ने बताया कि उन्हें सोंवार रात हिरासित में लिया गया और तदकाल ही पूश्टाच के लिए दिल्ली ले जाया गया घरतलब है कि केंदरित के तीन क्रिशी कानूनों के खिलाफ किसान दिल्ली की सिमाओ पर प्रदर्शन कर रहे हैं 26 जन्वरी के दिन किसानों के ट्रैक्टर परेड के दौरान हिंसा हुई थी और कुछ परदर्शन कारियों ने लाल के ले पर धार्मिक जंडा भी लगा दिया था फिलहाल के लिए ओनलाइन रेडियो बुलेटिन में इतना ही आप पने रहे हिमाची लभी अभी के साथ नमस्कार